Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
कि बीजेपी में शामिल होने के लिए आपको ऑफर दिया जा रहा है, उसी मुद्दे पे ये आया है, इसका क्या कुछ जवाब देंगे?
देखिए, आज ये चिंता का विषय है कि जिस तरह केंद्र सरकार की बहुत सारी एजेंसीज, चाहे वो सीबीआई हो, चाहे वो ईडी हो, चाहे वो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट हो, चाहे वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो, वो भारतीय जनता पार्टी शासित केंद्र सरकार के सामने नतमस्तक हो गए हैं। आज ऐसा लग रहा है कि इलेक्शन कमीशन भी भारतीय जनता पार्टी के सामने नतमस्तक हो गया है। आम आदमी पार्टी बार बार कंप्लेंट्स देती है, अलग अलग मुद्दों पे कंप्लेंट्स देती है, कोई एक्शन नहीं होता है, हमें टाइम नहीं दिया जाता। Income tax department, ED, CBI, model code of conduct लगने के बाद विपक्षी पार्टियों के नेताओं पे रेड कर रहे हैं, समन कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन कोई एक्शन नहीं लेती है। लेकिन जैसे ही भारतीय जनता पार्टी कंप्लेंट देती है, 12 घंटे के अंदर अंदर उस कंप्लेंट पर नोटिस जाता है। वो नोटिस मेरे पास ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पर आता है, लेकिन ग्यारह बज के पंद्रह मिनट पर भारतीय जनता पार्टी उसको टीवी पर ब्रेक करा देती है, भारतीय जनता पार्टी खबर दे देती है। तो आज ये सवाल है कि क्या नोटिस इलेक्शन कमीशन दे रही है या नोटिस भारतीय जनता पार्टी दे रही है। मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से, उसके मेंबर्स राजीव कुमार जी, ज्ञानेश कुमार जी और संधू जी से ये अपील करूंगी कि आप टी एन शेषन जी के उत्तराधिकारी हैं। इस देश में लोकतंत्र को बचाने की जिम्मेदारी आपकी है। आप भारतीय जनता पार्टी के सदस्य नहीं हैं। इस देश के लोकतंत्र को बचाएं, इस देश के संविधान को बचाएं।
आप लोग की तरफ से भी कल एक कंप्लेन की गई अधिकारी को, क्या उस मामले में कोई अभी तक जवाब आया है?
हम लगातार 26 मार्च से भारतीय जनता पार्टी के आपत्तिजनक पोस्टर्स पे शिकायत कर रहे हैं। हमने बार-बार कंप्लेंट दी है, अभी तक इलेक्शन कमीशन ने उस पर कोई एक्शन नहीं लिया है, भारतीय जनता पार्टी को कोई नोटिस नहीं दिया है। लेकिन जैसे ही भारतीय जनता पार्टी कंप्लेंट करती है तो कुछ ही घंटों के अंदर अंदर नोटिस आ जाता है। इसलिए मेरी फिर से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से ये अपील है कि आप भारतीय जनता पार्टी के सदस्य नहीं हैं, आप इस देश के संविधान द्वारा निर्धारित वो लोग हैं जिनकी जिम्मेदारी है इस देश के लोकतंत्र को संभाल के रखना। आप टी एन शेषन जी के उत्तराधिकारी हैं। जैसे टी एन शेषन जी को पूरा देश याद रखता है कि आप वो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस को एक नई ऊंचाई पे ले गए, राजीव कुमार जी, ज्ञानेश कुमार जी और डॉक्टर संधू को लोग इसलिए ना याद रखें कि वो उनके टेन्योर के दौरान भारत में संविधान खत्म हो गया, लोकतंत्र खत्म हो गया, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस खत्म हो गया।
आप कब तक इसका जवाब दाखिल करेंगे?
हम जल्द जवाब देंगे।